आरोग्य अंक मे-सोयाबीन। सोयाबीन एक ऐसा पुष्टिकारक अन्न है जिसमें प्रोटीन, वसा, श्वेतसार, खनिज, लवण, लौह, विटामिन बी आदि पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में विद्यमान होते हैं। इसमें मिलने वाला प्रोटीन किसी भी आमिष निरामिष पदार्थों में पाए जाने वाले प्रोटीन से उन्नत किस्म का होता है। यह प्रोटीन उच्च कोटि का होने के साथ ही 35-40 परसेंट तक पाया जाता है। यह बालक, वृद्ध तथा रोगी सभी के लिए हितकर है। इससे कब्ज और गैस के रोग नहीं होते तथा बालकों का शारीरिक विकास होता है। इसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा भी कम होती है। इसके नियमित प्रयोग से बलवीर्य की वृद्धि होती है। शाकाहारियों को तो प्रकृति के इस अनमोल भेंट का अवश्य प्रयोग करना चाहिए। इसमें अति गुणकारी तत्वों का अपेक्षा इसका मूल्य भी काफ़ी सस्ता है। इसके दैनिक उपयोग की को इस प्रकार से विधियाँ हैं। पहला है सोयाबीन का आटा। पानी में लगभग 10 घंटे भिगो दें, फिर सुखा करके चक्की में डाल करके आटा पिसवा लें। इसके अत्यंत स्वादिष्ट रोटी बनती है। स्वाद में गेहूँ के आटे से कुछ अलग होती है। इसके आटे से अनेक व्यंजन तैयार होते हैं। गेहूँ के आटे में मिला करके इससे रोटी, पराठा, हलवा आदि बनाते हैं। इसके आटे को अधिक दिन तक नहीं रखा जा सकता। दूसरा है सोयाबीन का दूध दही। सोयाबीन को लगभग 10 घंटे पानी में भिगो दें, फिर इसे बारीक पीस करके समुचित मात्रा में पानी मिलावें तथा यह दूध जैसा हो जाए। इसका स्वाद ठीक करने के लिए पीसते समय इसमें दो तीन छोटी इलायची मिला दें तथा दूध को आधे घंटे तक उबालें। गुणकारी और पौष्टिक दूध तैयार हो गया। इस दूध में जामन डाल करके दही भी जमाया जा सकता है। तीसरा है सोयाबीन का तेल। सरसों तथा मूंगफली की तरह सोयाबीन का भी तेल निकाला जाता है। पौष्टिक होने के साथ ही अन्य खाद्य तेलों से अधिक सस्ता होता है। वनस्पति या सरसों के तेल के स्थान पर इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका तेल सिर में लगाने से बाल काले होते हैं। सोयाबीन के तेल में कुछ बूंद नींबू का रस मिला करके लगाने से मुहासे ठीक हो जाते हैं।
चौथा है सोयाबीन की बड़ी। सोयाबीन का तेल निकालने के बाद इसका जो छिलका बचता है, उससे निर्मित बड़ी पौष्टिक होती है। सब्ज़ी, दाल आदि में डाल करके इसका उपयोग में लाते हैं। सोयाबीन की चटनी, भुगाए हुए सोयाबीन से अनुपात से नमक, मिर्च इत्यादि डाल करके पीस लें। स्वादिष्ट चटनी के रूप में इसका प्रयोग कर सकते हैं। छठा है सोयाबीन की खली। पशुओं को इसकी खली खिलाने से दूध की मात्रा बढ़ जाती है। बच्चों के लिए यह दूध बहुत गुणकारी होता है।